आज तक सवर्ण आयोग नहीं है, सवर्ण छात्रवृत्ति नहीं है, सवर्ण छात्रावास नहीं है, सवर्ण बजट नहीं है, सवर्ण आवासीय विद्यालय नहीं है, सवर्ण वित्त निगम नहीं है, सवर्ण विकास निगम नहीं है, तो सवर्ण एक्ट तक नहीं है। तो सवर्ण एक्ट भी चाहिए सवर्णों को। लोहा को लोहा काटता है, जहर को जहर काटता है, सवर्णों को भी सवर्ण एक्ट चाहिए। जिस दिन हमको एक्ट हो जाएगा एक्ट लगाना बंद कर देंगे। हम हैं आज भी बुद्धिजीवी, आ, हम हैं आज भी डिग्रीधारी, लेकिन एक राजनीतिक साजिश के तहत पक्ष हो या विपक्ष, ये सब कोई मिलके हमको सत्ता से और सत्ता के पदों से जान के बाहर कर रहे हैं। सोमनाथ से अयोध्या का रथ आया है, उसके बाद सवर्ण उसके तरफ टर्नअप हुए हैं। वो राष्ट्रवाद और हिंदुत्ववाद के कारण हुए हैं, इसलिए नहीं कि सवर्णों को फायदा देने वाली पार्टी bjp है। bjp तो मंडल कमीशन को लागू करवाने में बीपी सिंह का साथ दी है, हम तो जहर पी के भी साथ दिए हुए हैं। एकजुट करके इसके खिलाफ एक सामाजिक युद्ध लड़वाया जाए, फिर से jungleraj का वही माहौल बनाया जाए, भूरा बाल के खिलाफ का वही आह्वान करवाया जाए और फिर से वही jungleraj की पार्टी सत्ता पे लाई जाए। ये सोची समझी साजिश थी। इन कमाल का विषय है। आज का दलित पिछड़ा भी समझदार हो गया है। जहाँ अस्सी परसेंट है, एटी परसेंट है, सिक्सटी सेवन परसेंट है, और वहाँ फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन दूसरे समाज के लोगों को मिलता है। हम छाती नहीं पीटते हैं, हमारी उदारता को समझो आप। मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री सांड की तरह पागल हो गया, सवर्णों के खिलाफ बोलने लगा और राजस्थान की भी हालात वही हो गई। तो हम लोगों ने उसके घमंड को चूर करने के लिए नोटा की ताकत और सोटा से bjp के वोट बैंक को घटाया। जो वोटर आपको कभी वोट नहीं देता, जो समाज आपको वोट नहीं देता है, उसके लिए आप बजट देते हो, उसके लिए छात्रवृत्ति, छात्रावास, आवासीय विद्यालय, स्वरोजगार, रोजगार, उद्योग की योजनाएं देते हो। और सवर्ण जो bjp को गोद में खिलाते खिलाते खिला पिला के जवान करके सत्ता में बैठाया, आप उसके लिए योजनाएं नहीं बनाते हो। bharatiya janata party के लीडर जो सिंह है, मिश्रा है, ठाकुर है, चौधरी है, पांडे हैं या सवर्ण हैं, वो भी उस चिंतन शिविर में आने से घबराए। वो मांग पत्र देख के तो एक नेता ने फेंक दिया उसको। वो सवर्ण नेता है, एक सांसद हैं, पूर्व मंत्री रहे हैं, और वो उठाकर फेंक दिया है, सवर्ण सवर्ण में हमको फंसाने के लिए ले जा रहे हैं। कारगिल चौक पे हम धरना दे रहे थे और हमने bjp के एक नेता को कहा कि आप तो सवर्ण आयोग के सदस्य हैं, आप हमारे मांग पत्र को लेने के लिए वहाँ पे आ जाए, हम आपका स्वागत है, आप आ जाओ, आप हमारे मित्र भी रहे हो। बोला नहीं ना, हमको सवर्ण आयोग से निकलवाना है क्या जो हम मांग पत्र लेने जाए। आज़ादी के क्रम से वामपंथी और जहरीले समाजवादियों के गठजोड़ की साजिश है कि देश के सवर्णों को शोषक, सामंत, जुल्मी, जमींदार साबित करो। उसके समाज के भी तो राजवंश रहे हैं, तो जब हम ही अगर ताकतवर होते तो हम ही सब जगह होते ना, फिर तो गुप्त काल नहीं होता, ये अशोक का सम्राट का नहीं चलता, बिंदुसार का नहीं होता, ये चौहरमल राजा नहीं होता। वो लोग भी अपने अपने समय में राजा महाराजा हुए हैं। और किसी के ऊपर कर्ज नहीं है, उसको अनुदान ही अनुदान है, शिक्षा में अनुदान है, स्वरोजगार में अनुदान है, उद्योग तक में अनुदान है, सामाजिक सुरक्षा अनुदान है, आवास भी उसी के लिए स्पेशली बनता है। तो वो गरीब और हम अमीर, हम कर्ज लेके अमीर हो गए।
और उसको सरकार अनुदान दे रही है तो वो गरीब हो गया। ये कौन सी परिभाषा है?
देश में आज़ादी को 75 साल हो चुके हैं। इस देश में ओबीसी आयोग है, यानी पिछड़ा आयोग है, अति पिछड़ा आयोग है, अल्पसंख्यक आयोग है और दलित आयोग भी है। लेकिन एक सवाल है कि आखिरकार इस देश में सवर्ण आयोग क्यों नहीं है? सवर्ण मतलब जो ऊंची जातियां कही जाती हैं इस देश में, भूमिहार कह लीजिए, ब्राह्मण कह लीजिए, राजपूत कह लीजिए या फिर कायस्थ कह लीजिए, भूरा बाल आप कह सकते हैं अगर बिहार से हैं तो। अब देखिए, हमारे साथ इस पर चर्चा करने के लिए और लगातार 19 सालों से इसकी मांग कर रहे हैं संजीव कुमार सिंह मौजूद हैं, दरभंगा से आए हैं और दो दशक से लगातार प्रयासरत हैं, बिहार के सत्ता से लगातार लड़ रहे हैं और देश के करीब सत्रह सत्रह राज्य सत्रह राज्यों में इनका संगठन भी है, वो काम कर रहा है और करीब साल भर से मुझसे संपर्क है और कई दफ़ा ये प्रयास हमने भी किया कि इनसे बातचीत हो पाए, लेकिन आज संयोग बैठा है। स्वागत है सर आपका। अखिल भारतीय Sawarn Morcha, यही के राष्ट्रीय अध्यक्ष, इसी यही आपका संगठन का नाम है। सवर्ण आयोग की आप बात कर रहे हैं, फेसबुक पर भी आप लिखते रहते हैं। तमाम जो नेता हैं, किसी भी पार्टी का उठाकर देख लीजिए, इवन bjp को आप ले लीजिए, बिहार में जदयू है, राजद है, उनका तो ये हमेशा से आरोप रहा है सवर्णों के ऊपर कि ये सशक्त जातियां हैं, मजबूत जातियां हैं और इतनी मजबूत हैं कि इन्होंने बजाबते नब्बे प्रतिशत का शोषण तक कर दिया। आलोक मेहता का बयान है, बिहार सरकार के मंत्री हैं। ऐसे में आपको लग रहा है कि कहीं से भी कोई भी औचित्य है सवर्ण आयोग गठन का?
आलोक मेहता ने अभी जो कहा है, दरअसल जगदेव प्रसाद जी की वो युक्ति थी, नारा था, वो दौर था साठ से सत्तर के बीच का दौर था। तो उन्होंने भी सौ में नब्बे शोषित हैं, नब्बे भाग हमारा है, दस का शासन नब्बे पे नहीं चलेगा, नहीं चलेगा का नारा दिया था। तो इसमें सवर्ण शब्द का तो कहीं इस्तेमाल ही नहीं हुआ।
लेकिन सिंबॉलिक मतलब तो वही था ना, दस का मतलब क्या फिर?
नहीं, सिंबॉलिक का मतलब सवर्ण ही कैसे समझा जाए? आधार क्या है कि शोषण करने वाला सवर्ण ही है, ये कैसे समझा जाए? राजा, महाराजा, जमींदार, सम्राट तो सभी जातियों में होते रहे हैं। राजा चौहरमल भी है, पासवान जाति से आते हैं, उनके नाम पे उनकी मूर्तियां भी लगती हैं, उनकी जयंती भी मनाई जाती है। गुप्त काल का कई राजा, सम्राट, महाराजा हुए हैं। अशोक को भी कुशवाहा समाज का माना जाता है कि अशोक राजवंश कुशवाहा का रहा है, तो उसके समाज के भी तो राजवंश रहे हैं। तो जब हम ही अगर ताकतवर होते तो हम ही सब जगह होते ना, फिर तो गुप्त काल नहीं होता, ये अशोक का सम्राट का नहीं चलता, बिंदुसार का नहीं होता, ये चौहरमल राजा नहीं होता। वो लोग भी अपने अपने समय में राजा महाराजा हुए हैं। तो केवल ये सुनियोजित साजिश के तहत आज़ादी के क्रम से वामपंथी और जहरीले समाजवादियों के गठजोड़ की साजिश है कि देश के सवर्णों को शोषक, सामंत, जुल्मी, जमींदार साबित करो। और इस साबित करने के सोच के तहत ही सवर्णों के खिलाफ इन लोगों ने मिलके संविधान निर्माण के समय से लेके आज तक केवल हमारे खिलाफ साजिश रची है, कानून बनाया है और योजना लाया है। आज तक सवर्ण आयोग नहीं है, सवर्ण छात्रवृत्ति नहीं है, सवर्ण छात्रावास नहीं है, सवर्ण बजट नहीं है, सवर्ण आवासीय विद्यालय नहीं है, सवर्ण वित्त निगम नहीं है, सवर्ण विकास निगम नहीं है, तो सवर्ण एक तक नहीं है। हमारे लिए जब कानून ही नहीं है, सवर्णों के विकास का कानून नहीं है, और उस विकास के कानून को चलाने के लिए न तो राज्य के बजट से और न ही के बजट से एक रुपया तक का आवंटन ही आज तक मिला हुआ है, तो हमारा विकास कैसे होगा? जबरदस्ती का आपने कुछ दिया नहीं, एक रुपया का आवंटन दिया नहीं, एक कानून बनाया नहीं, न तो शिक्षा में, न स्वरोजगार में, न रोजगार में, न सामाजिक विकास में, न सामाजिक सुरक्षा में, तो फिर मेरा विकास कैसे हो गया? और हमको कुछ दिया नहीं और हम ही शोषक, हम ही सामंत, क्या आधार है हमारे शोषक और सामंत होने का आधार क्या है? आप लोग देखते हैं, कहीं भी मीडिया के लोग हैं, जाकर देखिए कि यादव भी बहुत तेरे जगह पे, बहुत सारे जगह पे यादव भी सामंत हैं, ताकतवर है। आज भी दूसरी जातियों के साथ उनकी लड़ाई चलती रहती है, उसमें सवर्ण कहाँ है? आप आज तो सवर्ण बनाम दलितों की लड़ाई नहीं है समाज में, ये केवल सोची समझी राजनीतिक साजिश है जिसको फैलाया जाता है और कहीं से भी कोई एक विषय उठा के हमारे ऊपर प्रहार करने का ये साजिश है, ताकि सवर्ण बनाम अन्य की राजनीति को एकजुट किया जा सके, नया सत्ता निर्माण किया जा सके।
आप सवर्णों की बात कर रहे हैं, जिस जिस एरिया में हम लोग बैठे हुए हैं पटना का पॉश इलाका है, या फिर आप बोरिंग रोड चले जाइए, पाटलिपुत्रा चले जाइए, अधिकांश जो मकान मिलेंगे वो सवर्णों के मिलेंगे। गाड़ी से घूम रहे हैं, महंगे महंगे फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, घर में भी जाइएगा तो सारे इलेक्ट्रिकल गैजेट्स, फ्रिज से लेकर तमाम चीज़ है जो अभी तक उस तबका को नहीं मिल पाया है जिनकी ये राजनीति करते हैं, जिनको आप दलित कह लीजिए या संवैधानिक भाषा में उनको अनुसूचित जाति जनजाति कह लीजिए। तो राजनेताओं का तो यही ना कहना है कि भाई जो जातियां भारत में आज़ादी के बाद प्रबुद्ध रही, आज़ादी के बाद से धन के रूप में, ज़मीन के रूप में, या फिर अगर आप नौकरियों की बात कीजिए, न्यायालय की बात कीजिए, सचिवालय की बात कीजिए, कभी एक दौर था कि वहाँ पर सिर्फ कायस्थ भूमिहारी ज़्यादा होते थे, थाना में राजपूत भरे हुए थे। ये और आज जजों की भी बात कीजिए, वकीलों की भी बात कीजिए, इसी को लेकर ना आरोप लगा रहा है। तो आपको लग रहा है कि सवर्ण आयोग सही में जायज मांग है?
अच्छा सवाल है आपका, तीन प्रकार के सवाल हैं, तीनों का जवाब देता हूँ। पहले तो जितने भी मकान हैं शहरीकरण का, शहरीकरण का मेरा सोच है, ये मेरे डीएनए में, मेरे सोच में है कि हमको विकास करना है, आधुनिक होना है। तो भाई शहर में ज़मीन खरीदने के लिए भी हम पुरातन जो व्यवस्था हमारे पूर्वजों ने छोड़ रखा है, तो सबसे ज़्यादा ज़मीन बेचने वाला सवर्ण, आप रजिस्ट्री ऑफिस में उठाकर रिपोर्ट देख लो।
हाँ हाँ ये ये तो सही बात
तो ज़मीन कहीं बेचते हैं तो कहीं खरीदते हैं। अब हम पटना में कहीं फ्लैट खरीद रहे हैं, शहरों में कहीं फ्लैट खरीद रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो आप बैंकों का रिकॉर्ड निकाल के देखिए ना कि सबसे ज़्यादा फ्लैट खरीदने के नाम पे कर्ज लेने वाला कौन, टीवी के नाम पे कर्ज लेने वाला कौन, मोबाइल के नाम पे कर्ज लेने वाला कौन, ये लैपटॉप के नाम पे कर्ज लेने वाला कौन। तो हम कर्ज लेके अपने आप को लड़ते संभलते हुए आगे बढ़ना चाहते हैं तो मैं धनवान हो गया। और किसी के ऊपर कर्ज नहीं है, उसको अनुदान ही अनुदान है, शिक्षा में अनुदान है, स्वरोजगार में अनुदान है, उद्योग तक में अनुदान है, सामाजिक सुरक्षा में अनुदान है, आवास भी उसी के लिए स्पेशली बनता है। तो वो गरीब और हम अमीर, हम कर्ज लेके अमीर हो गए और उसको सरकार अनुदान दे रही है तो वो गरीब हो गया। ये कौन सी परिभाषा है? ये बना बनाया हुआ परिभाषा है उदीप जी, इसको समझना होगा। यह बहुत ज़बरदस्त रूप से सुनियोजित साजिश है, जिसको अगर सवर्ण भी नहीं समझ पाए, मीडिया के लोग नहीं समझ पाए, तो इसे झांसे में ऐसे ही मरते करते रहेंगे। और कोर्ट की बात है, सचिवालय की बात है, तो पहले पढ़े लिखे लोग हमारे ही लोग थे, चूँकि विद्यालय के निर्माण में ज़मीन हमारे पूर्वजों ने दिया था, महाविद्यालय के निर्माण में ज़मीन हमारे पूर्वजों ने दिया था, ताकि देश में राज्य में विद्यालय बने, महाविद्यालय बने, विश्वविद्यालय बने, और उसमें कोई भी समाज का लोग पढ़ता, हमारे लोगों ने कभी आरोप नहीं लगाया।
बिल्कुल।
और आपको मैं बता देना चाहता हूँ, जो हमारे पूर्वजों दिया द्वारा दिए गए ज़मीन पे विद्यालय है, महाविद्यालय है, उसमें चलता है भाई अनुसूचित जाति छात्रवृत्ति की योजना, अनुसूचित जनजाति छात्रवृत्ति की योजना, पिछड़ा वर्ग के लिए छात्रवृत्ति की योजना, अति पिछड़ों के लिए छात्रवृत्ति की योजना, अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति की योजना, और जो जमीन दिया, जो कॉलेज बनाया, स्कूल बनवाया, उसके बच्चे, उसके वंश के बच्चे उसमें पढ़ने जाए, उसके लिए ना छात्रवृत्ति है ना छात्रावास है। ये तो कमाल का विषय है। और सचिवालय और बाकी के विभाग में जो हमारे लोग पहले थे, तो चूंकि डिग्री हम ले लिए थे, हम बहुत संघर्ष करके, शैक्षणिक तपस्या करके अपने पूर्वजों को पढ़ते हुए देखे हैं, तो वो पढ़ के वो नौकरी लेते थे, उस समय पे, पेमेंट भी बहुत कम था। सरकार भी हमारे लोगों को इसलिए रखती थी ताकि विकास भी हमारे द्वारा वो कर सके। आज जब ढांचा बन गया हुआ है तो आज आप सचिवालय चले जाओ, आज आप जिला के समाहरणालय में चले जाइए, आज आप पुलिस की बहाली में देखिए, आज आप इंस्पेक्टर की बहाली में देखिए, हम हैं कहाँ? हम हैं आज भी बुद्धिजीवी, आ, हम हैं आज भी डिग्रीधारी, लेकिन एक राजनीतिक साजिश के तहत पक्ष हो या विपक्ष, ये सब कोई मिलके हमको सत्ता से और सत्ता के पदों से जान करके बाहर कर रहे हैं। नहीं है भाई, ये केवल आरोप है कि हम भरे पड़े हुए हैं। आप संख्या की गिनती करवाओ ना, हम कहाँ पे हैं।
तो जाति का जनगणना तो हो भी रहा है बिहार में।
तो जातिगत जनगणना हो रहा है बिहार में, इसमें हमको बहुत ज़्यादा विरोध नहीं है, लेकिन ये दरअसल जातिगत जनगणना कराने के पीछे का राजनीतिक षड्यंत्र है। इसका विरोध अगर सवर्ण करेगा तो तमाम पिछड़े अति पिछड़ों को एकजुट करके इसके खिलाफ एक सामाजिक युद्ध लड़वाया जाए, फिर से jungleraj का वही माहौल बनाया जाए, भूरा बाल के खिलाफ का वही आह्वान करवाया जाए और फिर से वही jungleraj की पार्टी सत्ता पे लाई जाए। ये सोची समझी साजिश थी। इन कमाल का विषय है, आज का दलित पिछड़ा भी समझदार हो गया है, वो जाति हिंसा पे विश्वास नहीं करता है। इसीलिए जातीय जनगणना का विरोध सवर्ण भी करने के लिए तैयार नहीं है। Sawarn Morcha का सोच रहा है कि आप जातीय जनगणना करवा रहे हो तो आप उसके साथ साथ आर्थिक रूप के साथ और परिस्थिति की आप जनगणना भी करवाओ कि पहले की क्या स्थिति थी, आज की क्या स्थिति है।
एक सवाल है सर, अभी तक जो बात मैंने सुना उससे <clears throat> इस बात का निष्कर्ष निकल रहा है कि कहीं ना कहीं आप आरक्षण विरोधी भी हैं, जो आपकी बातों से लग रहा है। जो जो आरक्षण का ढांचा है, आधा आरक्षण उनको दिया गया है सौ प्रतिशत में, अब तो दस प्रतिशत bjp ने सवर्णों को भी दे दिया, तो आरक्षण का विरोध है आपका?
नहीं, मैं आरक्षण विरोधी कहाँ हूँ। ये पहला व्यक्ति भारत का जो आपके सामने खड़ा हुआ है, हम अनवरत लड़ाई लड़ रहे हैं। हमको सबसे पहले सवर्णों ने गाली दिया, अखिल भारतीय Sawarn Morcha बनाने पे सवर्णों ने सबसे ज़्यादा गाली दिया और हमने कहा कि सवर्णों को देश में प्रति या तो 25 प्रतिशत आर्थिक आधार पे आरक्षण हमको दे दो, या नहीं पच्चीस, मैं मैं फिर कह रहा हूँ, सवर्णों को 25 प्रतिशत आरक्षण दे दो या पूरे आरक्षण को आर्थिक आधार पे कर दो, ठीक है।
पच्चीस प्रतिशत अब संख्या ही नहीं है सर, तो फिर
हम केवल बिहार में सवर्ण नहीं है, सवर्ण तो भाई उत्तर प्रदेश में भी है, सवर्ण तो हिमाचल में भी है, सवर्ण उत्तराखंड में भी है, जहाँ अस्सी परसेंट है, एटी परसेंट है, सिक्सटी सेवन परसेंट है, और वहाँ फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन दूसरे समाज के लोगों को मिलता है। हम छाती नहीं पीटते हैं, हमारी उदारता को समझो आप, मेरी बात को आप समझिए, ठीक है। पच्चीस प्रतिशत हमने कहा सवर्णों को आरक्षण दे दो या आर्थिक आधार पर आरक्षण कर दो। ये लड़ाई लड़ते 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 और एक कालखंड आया कि मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री सांड की तरह पागल हो गया, सवर्णों के खिलाफ बोलने लगा और राजस्थान की भी हालात वही हो गई। तो हम लोगों ने उसके घमंड को चूर करने के लिए नोटा की ताकत और सोटा से bjp के वोट बैंक को घटाया। bjp की तीनों सरकार गई, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान की सरकार एक साथ एक चुनाव में समाप्त हुई और केवल नोटा के वोट की ताकत से समाप्त हुआ। bjp को समझ में आया मेरा ही समर्थित वोट बैंक आज हम ही को इसलिए हरा रहा है कि हम बहुत ज़्यादा उसके खिलाफ योजना कानून बनाने लगे हैं, तब जाके हमको 10 प्रतिशत आर्थिक आधार पर आरक्षण मिला है।
अच्छा, bjp इसलिए आरक्षण दिया
जी, bjp अगर स्वतः कुछ हम हमको करना चाहती तो bjp केंद्र में भी है, bjp कई राज्यों में भी है, हमको सवर्ण छात्रवृत्ति क्यों नहीं देती है? bjp केंद्र में सवर्ण छात्रावास की योजना क्यों नहीं बनाती है?
अच्छा, इसको लेकर
एक मिनट इसको समझना पड़ेगा, ठीक है। आप अति पिछड़ों को दे रहे हो, पिछड़ों को दे रहे हो, अल्पसंख्यक तक को देते हो, जो वोटर आपको कभी वोट नहीं देता, जो समाज आपको वोट नहीं देता है, उसके लिए आप बजट देते हो, उसके लिए छात्रवृत्ति, छात्रावास, आवासीय विद्यालय, स्वरोजगार, रोजगार, उद्योग की योजनाएं देते हो। और सवर्ण जो bjp को गोद में खिलाते खिलाते खिला पिला के जवान करके सत्ता में बैठाया, आप उसके लिए योजनाएं नहीं बनाते हो, उसके सामाजिक विकास की योजनाएं नहीं बनाते हो, तो bjp हमारा हितैषी कैसी हो गया। हम bjp को इसलिए वोट देते हैं कि bjp राष्ट्रवाद और हिंदुत्ववाद के प्रति नर्म रवैया अपनाए हुए है और हमारा ये डीएनए से मिलता जुलता हुआ विषय है, इसीलिए हम लोग bjp को वोट देते हैं। सवर्ण bjp से बहुत खुश नहीं है, सवर्ण मजबूरी में bjp को वोट दे रहा है। स्वेच्छा से वोट देने का असर कुछ और होगा। bjp हमको भी बराबरी का हक अधिकार दे, हम और आगे जाएंगे और ताकत देंगे।
एक सवाल है सर, इतना जो आप बोल रहे हैं, किसी नेता से आपकी बात इस पर हुई है कि नहीं? कि आप करीब 19 सालों से चला रहे हैं, 17 सालों से बिहार में नीतीश कुमार की सरकार है, अब तो वो 90 का दौर है नहीं, लालू जी की सत्ता जा चुकी है, नीतीश कुमार सत्ता में है और उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी सवर्ण जाति से ही आते हैं, ललन सिंह की बात कर रहे हैं, कभी वार्तालाप इस पर हुआ कि नहीं?
मैं आपको आज बात बतला देना चाहता हूँ, आपको बड़ा अजीब सा लगेगा। हमारा राष्ट्रीय चिंतन मंथन का मंथन का कार्यक्रम था, सवर्ण चिंतन शिविर लगाया था हम लोगों ने दो दिनों का, ठीक है, आज से बारह साल पहले का विषय है,
कब कब कौन किस साल की बात है? ठीक है, यानी दो हज़ार दस ग्यारह का बात हो, ठीक है,
ठीक है, लगाया था। और उसमें विधिवत आमंत्रण किस विषय पे हम लोग को चिंतन करना है, सामाजिक विषय पे। कैलाशपति मिश्रा जी का देहावसान हो गया था, ठीक है, और उनका श्राद्ध क्रम यही पशुपालन विभाग वाले ग्राउंड में कार्यक्रम आयोजित था। हम लोग पूरी टीम के साथ पहुँचे थे और पूरे bharatiya janata party के जो शीर्षतम नेता थे उस दौर के, राधा मोहन सिंह जी भी, गिरिराज जी हुए, बाकी के जितने भी लोग थे, अवधेश नारायण सिंह हुए, सीपी ठाकुर हुए, सबको दिया। और मैं कहता हूँ हमको बहुत कष्ट है, ये बात सार्वजनिक रूप से बोल नहीं पा रहा था, आज बोल रहा हूँ कि bharatiya janata party के लीडर जो सिंह हैं, मिश्रा हैं, ठाकुर हैं, चौधरी हैं, पांडे हैं या सवर्ण हैं, वो भी उस चिंतन शिविर में आने से घबराए। वो मांग पत्र देख के तो एक नेता ने फेंक दिया उसको, वो सवर्ण नेता है, एक सांसद हैं, पूर्व मंत्री रहे हैं, और वो उठाकर फेंक दिया, कहें सवर्ण सवर्ण में हमको फंसाने के लिए ले जा रहे हैं। एक बार मैं धरना दे रहा था इसी पटना में, आपको गांधी मैदान के पास जो चौराहा है, बीच में धरना स्थल वहाँ ले जाया गया था, कारगिल चौक पे हम धरना दे रहे थे।
कारगिल चौक।
और हमने bjp के एक नेता को कहा कि आप तो सवर्ण आयोग के सदस्य हैं, आप हमारे मांग पत्र को लेने के लिए वहाँ पे आ जाए, हम आपका स्वागत है, आप आ जाओ, आप हमारे मित्र भी रहे हो। बोला नहीं ना, हमको सवर्ण आयोग से निकलवाना है क्या जो हम मांग पत्र लेने जाए। इस सोच, इस मेंटलिटी के साथ bharatiya janata party में भी सवर्ण है, वो आवाज़ नहीं उठाते हैं ना विधानसभा में ना लोकसभा में। केवल भाजपा ही क्यों, भाजपा के साथ साथ बाकी की तमाम पार्टियों की नीति सवर्ण विरोधी है।
लेकिन देश में दो ही राजनीतिक पार्टियां हैं ना, एक कांग्रेस रही जो पहले ब्राह्मणवादी पार्टी कहलाती थी और अब bjp जो है वो ब्राह्मणों बनिया की पार्टी कहलाती है, मतलब सवर्णों की पार्टी कहलाती है। और आप bjp के ही खिलाफ बोल रहे हैं, सवर्ण के पक्ष में भी बोल रहे हैं, तालमेल कैसे बैठेगा? और कोई अच्छा और कोई राजनीतिक पार्टी दिखता है, कोई अल्टरनेटिव है इस देश में आपके अनुसार?
नहीं, इसको समझना पड़ेगा, इसको समझना पड़ेगा। आज़ादी दिलवाने का श्रेय लेने के चक्कर में या श्रेय देने के चक्कर में सवर्णों ने सबसे ज़्यादा सहयोग कांग्रेस को किया, लंबे समय तक किया, इसमें कोई दूर नहीं। सवर्ण तो वोट ही नहीं देते, लूट कर कर भी कांग्रेस को जिताते थे, यही हकीकत है। और कांग्रेस लंबे समय तक रही। उस समय कांग्रेस अनुसूचित जाति की योजनाएं चलाती थी, मंडल कमीशन का भी निर्माण हुआ था, लागू नहीं किया था, यानी अनुसूचित जाति जनजाति की योजनाएं चलती थी, ठीक है। अल्पसंख्यक के भी कार्यक्रम को इंदिरा गांधी ने लागू किया था।
अस्सी के दौर की आप बात कर रहे हैं?
नहीं, शुरू से लेके मैं चलाया हुआ हूँ अस्सी के दशक तक हमारे लिए योजनाएं नहीं बनती थी, लेकिन हमारे खिलाफ का ऐसा वैचारिक माहौल, राजनीतिक माहौल भी नहीं था। हमारे लोग तन मन धन जन, इसके अलावा जो शक्ति का चीज़ है वो भी लगा के कांग्रेस को स्थापित करते रहे हैं। लेकिन कांग्रेस जिस दिन से हमारे खिलाफ की योजनाएं बनाना शुरू किया और राष्ट्रवाद से कटा है, हिंदुत्ववाद के खिलाफ गया है, तो सवर्ण उसी दिन से bharatiya janata party के पक्ष में जब सोमनाथ से अयोध्या का रथ आया है, उसके बाद सवर्ण उसके तरफ टर्नअप हुए हैं। वो राष्ट्रवाद और हिंदुत्ववाद के कारण हुए हैं, इसलिए नहीं कि सवर्णों को फायदा देने वाली पार्टी bjp है। bjp तो मंडल कमीशन को लागू करवाने में बीपी सिंह का साथ दी है, हम तो जहर पी के भी साथ दिए हुए हैं।
हम्म, बिल्कुल सरकार में
लेकिन बाकी की जो पार्टियां हैं, वो राजद हो, सपा हो, बसपा हो, देश की जो अन्य पार्टियां हैं, उनका कांग्रेस हो, उसका सोच तो कतई पॉइंट परसेंट भी सवर्ण हितैषी नहीं है, पॉइंट परसेंट भी सवर्ण हितैषी नहीं हो। उनके सोच में ही नहीं है कि सवर्ण को आगे बढ़ाना है। हाँ, bjp हमें गाली गाली खुलेआम तौर से नहीं देती है, लेकिन bjp सवर्णों को आगे लाने के लिए जैसे ढकर के सांड की तरह amit shah और बाकी के लोग बोलते हैं अति पिछड़ा पिछड़ा और दलितों और आदिवासियों के पक्ष में, आज तक एक बार भी सवर्ण गरीब लाचार बेरोजगार फटे हाल है देश में, उसके लिए कभी आवाज़ इन नेताओं ने नहीं उठाया, सोच नहीं बनाया, कानून नहीं बनाया है।
चलिए ठीक है, तो ये वार्तालाप कैसा लगा है आपको <clears throat> बता दें, हमारे कमेंट बॉक्स में आप हमें बता सकते हैं। सवर्ण आयोग की मांग है, सवर्ण एक्ट की मांग है और सवर्णों के लिए वो तमाम नीतियों की मांग है जो अन्य पिछड़ी जातियां या पिछड़ी जातियां कहिए, अनुसूचित जाति कहिए, अनुसूचित जनजाति जी हाँ जोड़ दीजिए।
एक एक एक, एक चीज जोड़ दिया जाए उदित जी, एक चीज जोड़ दिया जाए। एक बहुत जहरीला एक्ट आया है हिंदुस्तान में बनाया गया, वो है S C S T act.
हाँ, तो बहुत पुराना एक्ट है
इस नहीं, जहरीला एक्ट है। अब पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जिसको जो जिस एक्ट का दुरुपयोग किया जा रहा है, ये रिपोर्ट है इसी भारत सरकार में, इसी पुलिस विभाग के पास रिपोर्ट है, मानवाधिकार से भी ले सकते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर कहा है।
ठीक है, सबसे ज़्यादा इस एक्ट का दुरुपयोग होता है राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, व्यक्तिगत रूप से। तो भाई दलितों का सामाजिक इज्जत है, अच्छी बात है। आदिवासियों का सामाजिक इज्जत है, अच्छी बात है। आप सरकार में रह के उसका जो जातीय टाइटल देते हो उसको अगर हम पढ़ लें तो मेरे पे एक्ट लग जाएगा। आप लिख दिए हो, आप ले रहे हो, आप एक्ट नहीं लगेगा। लेकिन आप हमको गाली दो, आप हमको गाली दो, आप हमको मारो, अगर मैं मुकदमा करूंगा तो आपके गांव का सरपंच उसको दो मिनट में बेल दे सकता है और हमारे लोगों को हाईकोर्ट जाना पड़ता है। लाखों लाख की संख्या में आज देश के जेलों में एस सी एस टी एक्ट के कारण लोग फंसे हुए हैं। तो सवर्ण एक्ट भी चाहिए सवर्णों को। लोहा को लोहा काटता है, जहर को जहर काटता है, सवर्णों को भी सवर्ण एक्ट चाहिए। जिस दिन हमको एक्ट हो जाएगा, एक्ट लगाना बंद कर देगा।
चलिए ठीक है, तो सवर्ण एक्ट की भी मांग है, सवर्ण आयोग की भी मांग है, ठीक उसी ढर्रे पर जिस तरह अन्य जातियों के लिए है। आपका जो प्रतिक्रिया है हमारे कमेंट बॉक्स में आप दे सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।